नमस्कार एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर तकरीबन 200 फिल्मों में काम करने वाले कपूर खांदान के चहिते सितारे सम्मी कपूर सहाब का आज है जनम दिन जी हाँ दोस्तों तो आज हम लोग सम्मी कपूर सहाब के जनम दिन स्पेसल में सम्मी कपूर सहाब से जुड़े कुछ ऐसे अनसुने किस्चे के बारे में बात करने वाले हैं जिसके बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं भारते सिनेमा जगात के एल्विस प्रेसली माने जाने वाले एक्टर सम्मी कपूर सहाब की आज 19 वी बर्थर डे इन्वर्सरी है और कपूर खानदान के वे वह पहले ऐसे बच्चे थे जिनके डिलिवरी अस्पताल में हुई थी और उनके पिता प्रिचुर राज कपूर सहाब ने उस समय सम्मी कपूर सहाब का नाम समसिर राज कपूर रखा था और बाद में वहाँ समसिर राज कपूर से सम्मी कपूर हो गए बालीट इंडश्ट्री में सम्मी कपूर सहाब ने पूरे पांच दसक तक अपना दबदबा क प्रिट्वी राज कापूर और उनकी धर्वाइब दोगाइम रखा था और इस लंबे काल में उन्होंने करीब 200 फिल्मों में काम किया था रंगिन राते उजाला मुजरीम दिल दे कर देखो जंगली कास्मिर की कली राजकुमार जैसी कई फिल्में उनकी करियर की संदार फिल प्रिट्वी राजकापूर और उनकी धरम पतनी राम सरनी महरा कपूर बहुत डरे हुए थे जब सम्मी कपूर सहाब गर्भ में थे दम पती के डरने की वज़ा याद थी कि राजकापूर के बाद उनके दो बच्चों की मौत हो गई थी हलाकि दोनोंने हिम्मत से काम लिया और सम्मी कपूर सहाब को मुंबाई के एक अस्पताल में जनम दिया सम्मी कपूर सहाब के पैदा होने के बाद उन्हें बड़े ही प्यार से जहां पाला गया और दोस्तों बच्चपन से ही एक्टर रहे थे सम्मी कपूर सहाब इस बात को ठुकराया नहीं जा सकता है कि सम् कपूर सहाब को उनका पहला जौब मिला था जहां पर वह एक जुनियार आर्टिस्ट का काम कर रहे थे और उनको उस काम के लिए एक सब पचास रुपे पती माह तंखा मिलती थी और दोस्तों भाई की वजह से छोड़ना पड़ा था इसकूल आए इस किस्टे के बारे ने भी बात करते हैं पिर्च्वी राजकपूर सहाब के दोनों बेटे राजकपूर और सस्टी कापूर बहुत टालेंटेड थे और सम्मी कापूर सहाब का यह किस्सा बहुत मसूर है कि अपने भाई के चलते उनको भी स्कूल छोड़ना पड़ा था दरसल हुआ यह था कि छोड़कर आ गए थे और अपने भाई के लड़ने का नतिज़ा सम्मी कापूर को भुगतना पड़ा और उन्हें भी वहां इसकूल जो है वो छोड़ना पड़ा था और पचास रुपे में करते थे थे थेटर का काम सम्मी कापूर सहाब के जिंदगी का यहां बहुत ही खा सम्मी कापूर सहाब जब कॉलेज स्टुडेंट हुआ करते थे तब एक दिन वह अपने कॉलेज को छोड़ कर घर आ गए थे वह थोड़े निरास और खोए-खोए से थे तब उनके पिता प्रित्वी राजकापूर सहाब ने उनके मन की बास समझते हुए उनसे कहा था कोई बात नहीं पुत्तर और उन्हें थेटर जोईन करने का मौका दिया था और दोस्तों नहीं मिली इस्टार कीड़ वाली लांचिंग आए इसके बारे में भी बात करते हैं वह जमाना था जब सम्मी कपूर सहाब अपने पीता के थेटर में एक मजदूर की तरह काम किया करते और उनसे अपनी तंखवा लिया करते थे पृत्वी राज कपूर सहाब का उस समय बालविड इंडिस्टी में एक अच्छा खासा दबदबा था अगर वो चाहते तो उनके बेटे को एक सांदार लांचिंग मिल सकती थी लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया जिया दोस्तों प अपने बेटे समी कपूर सहाब को खुद को ही उनके पहर पर खड़ा करने का निर्णाय लिया था और समी कपूर सहाब ने खुद मेहनत किया और अपने पिता के निर्णाय को सही साबित किया और स्टार कीड वाली लांचिंग ना मिलने का एक और कारण था जिहां दोस्तों बतावर चाइल्ड आर्टिस्ट उन्होंने अपनी फिल्मी केरियर के शुरुआत अपनी बच्पन से ही कर दी थी और जिवान जोती से बड़े परदे पर की शुरुआत जी हाँ दोस्तों 1903 पन में रिलीज हुई फिलिम जिवन जोती से समी कपूर सहाब ने अपनी बालिट करियर की सुरुआत की थी और इस फिलिम में उनकी एक ट्रेस चांद उस्मान थी इस फिलिम को महेश कॉल ने इंडिशित किया था और ऐसा कहा जाता है कि इस फिलिम को करने के लिए समी इस बात से उनके घर वाले अंजान नहीं थे कि ऐसा कहा जाता है कि अपने फिलिम ब्रह्माचारी की कोई स्टार मुम्ताज के साथ उनका गहरा संबंद था लेकिन दोस्तों वो जादा दिनों तक नहीं ठिक सका उनकी जिन्दगी एक और किस्ता है जब वह एक विदेसी बे फ्रेंड थी इन दोनों ननहे कला कारण 1923 में रिलेज हुई फिलिम लैला मजनों में साथ काम किया था और उस समय नुतन मात तिन साल की थी और सम्मीक अपूर सहाब उस समय छे साल की थी तब चले कर आंत तक उन दोनों के एक अच्छी दोस्ते थी और दोस्तों गीता बाल प्रभाव नगर की रानी निला देवी से दुसरी साधी कर ले थी और दोस्तों लिविश्टिक से भरी मांग फिलिम काफी हाउस से गीता और सम्मी की मुलकात हुई जिसके बाद सम्मी कपूर सहाब उनसे बेंतहा प्यार करने लगे थे ऐसा कहा जाता है कि सम्मी कपूर सहाब गीता से हर एक दिन या सवाल पूछा करते थे कि तुम मुझसे प्यार करती हो और हर बार गीता का एक ही जवाब होता था ना सम्मी कपूर सहाब के जिन्दगी के एक ऐसा खास पल था जब गीता ने उन्हें हां कह दिया था और उनसे उसी समय साधी करने की बात कही थी और जंगली फिल्म ने दी उन्हें पहचान समी कपूर सहाब कितने बेहतरिन कलाकार थे यह तो उनकी हार एक फिल्म में जलकता है लेकिन 1971 में रिलेज हुए उनकी फिल् पहल दी थी यह उनके करियर की सबसे सांदार फिल्म थी जिसने उन्हें रातो रात सुपर इस्टार बना दिया था और इस फिल्म को करने के बाद यह कहा जाता है कि समी कपूर सहाब जितनी फिल्म में नजर आए वह सब हीट हुई और डांस और समी कपूर जिया दोस्तों स एसे ही बालिटी इंडिस्ट्री का एल्वीज प्रेसली नहीं कहा जाता है इस उपाधी मिलने के पीछे एक बहूत रुचक कहानी है श्मी कपूर सहाब ने बालिवीट इंडिस्ट्री को एक खांस दोफा दिया था जिसने हिरोज का डेफीनेसन चेंज कर दिया था यह कहा है कि सम्मे कपूर अपनी फिल्मों में अपने तरीके से ही डांस करते थे और दोस्तों वह इंटरनेशनल इस्टार एल्विस प्रेसली से बहुत प्रभावित थे उनकी वज़ाए से बाले डिनेश्टी में लिड एक्टर का डांस करने का चलन्ज शुरू हुआ था और दो तो इस्तमाल के लिए उस समय भारत में इंटरनेट का उतना चलन नहीं था लेकिन फिर भी सम्मी कपूर सहाब ने कंप्यूटर का ग्यान लिया और वह इंटरनेट का इस्तमाल करना भी जानते थे और दोस्तों यू तो अगर बताएं तो सम्मी कपूर सहाब के बारे में बताने बहुत बहुत बधाई और आप जहां भी रहें खुश रहें अबाद रहें हम लोगों की यही दुआ है तो आज इसी तरह के जनकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नी किये हैं तो प्लीज दोस्तो हमारा चैनल जड़ु किये हैं तो लाइक कीज़ेगा शेयर कीज़ेगा थाइंक्च दस्तों हमारे वीडियो वाचिंग करने के लिए